जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, चौदह तारीख अमावस्या वाले दिन माँ काली को ये एक चीज़ चढ़ा देना, माता काली को जब बुलाओगे तब आएगी, सच बताएगी। जी हाँ दोस्तों, जितने भी माता काली के भक्त हैं उन्हीं भक्तों के लिए है ये खास जानकारी, ठीक है। चौदह तारीख को अमावस पड़ने वाली है सबसे बड़ी, ठीक है, और पंद्रह तारीख से नवरात्रि स्टार्ट है इसी मंथ में। तो आप सभी माता काली के भक्तों के लिए मैं एक ये जानकारी लेकर आई हूँ जो आप सभी के साथ शेयर करना चाहती हूँ, जिससे कि आप माता काली को जब अपने पास बुलाओगे तब माता काली आपके पास आए करेगी। और अगर आप माता काली से कुछ भी चीज़ पूछोगे, चाहे अपने लिए पूछो या किसी बाहर वाले व्यक्ति के लिए पूछो या अपने घर के लिए पूछो, सत्य वचन के साथ सब कुछ आपको सच बताएगी। जब आप माता काली को अमावस्या वाले दिन ये एक चीज़ चढ़ाएंगे जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को पूरी जानकारी के साथ ही इस वीडियो में बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जितने भी माता काली के भक्त हैं, ये उन्हीं भक्तों के लिए है खास जानकारी, ठीक है। अब कुछ भक्त ऐसे हैं माता काली के जो माता काली की पूजा पाठ तो करते हैं और मंत्र जाप भी करते हैं और माता काली की सिद्धि साधना भी करते हैं, सब कुछ करते हैं जो जो पूजा पाठ में होता है। लेकिन क्या होता है कुछ भक्तों के साथ, माता काली को जब वो बुलाते हैं, अकेले में बैठते हैं, माँ का ध्यान करते हैं और माँ को अपने पास बुलाते हैं, तो माता उनके पास बुलाने से आती नहीं है। फिर वो सोचते पता नहीं हमारी पूजा में गलती है या हमारे जाप में गलती है या हमारी सिद्धि साधना में गलती है, जिस गलती की वजह से माता हमारे पास आ नहीं रही है। आप ऐसा ही सोचते हो तो अब आपको ऐसा नहीं सोचना है। माता सबके पास आती है, जो माता को सच्चे मन से सच्चे दिल से याद करता है, बुलाता है, उसके पास माता ज़रूर आती है। और आपको भी एक चीज़ ऐसी करनी है जो मैं बताऊंगी, अगर आप ये चीज़ करेंगे, माँ काली को ये प्रिय चीज़ चढ़ाएंगे, तो माता काली को जब जब आप अपने मन में, ध्यान में, घट में बुलाए करेंगे, तब तब माता आपके पास आए करेगी। और अगर आप माता से कोई सवाल भी करेंगे तो माता उसका जवाब आपको सच बताया करेगी। अब कुछ लोगों के साथ ऐसा भी होता है कि माता तो आ जाती है, लेकिन अगर कुछ पूछते हैं तो माता सत्य नहीं बताती, झूठ बता देती है। ऐसा भी होता है कुछ भक्तों के साथ।
तो अब मैं आपको जो चीज़ बताने वाली हूँ, ये दोनों में कार्य करते हैं। एक तो जब आप माता को बुलाएंगे तब आएगी, दूसरी ओर जब आप माता मतलब आपके पास जब माता आएगी तो आपको सच ही बताएगी, झूठ नहीं बताएगी। तो चलिए मैं आप भक, सभी भक्तों को बता देती हूँ आपको करना क्या है। चौदह तारीख की अमावस है, ठीक है, सबसे बड़ी अमावस। अमावस वाले दिन आपको सुबह स्नान कर कर, ठंडे पानी से स्नान करके अच्छे तरीके से घर में पहले जोत जलानी है, पूरा गंगा जल की छींटे छिड़क कर। जोत जलाने के बाद माँ के पास एक धूपबत्ती लगा देनी है। धूपबत्ती लगाने के बाद कपूर के ऊपर माता काली को लौंग बतासे का भोग देना है, सुबह उठकर जल्दी स्नान कर कर, ठीक है। जैसे ही आप माता काली को ये भोग दे देंगे लौंग बतासे का, फिर उसके बाद आपको अपने घर में नींबू लेकर आने हैं, ग्यारह नींबू या फिर इक्कीस नींबू, जितनी आपकी श्रद्धा हो आप उस हिसाब से कर सकते हैं। इक्कीस नींबू या तो ग्यारह नींबू आपको अपने घर लाने हैं दुकान से, ला के उसे आपको सुई से उसकी माला बनानी है। सुई आपको पाँच रुपये वाली लेनी चाहिए, जो बड़ी वाली आती है, ठीक है। और उसके साथ साथ धागा आपके पास पक्का वाला होना चाहिए, जिससे कि माला आपकी टूटे ना, जिससे कि आपको ज़्यादा परेशानी ना हो बनाने में। तो आपको करना कुछ नहीं है ज़्यादा, बस आपको अपने घर में माला बना लेनी है। जब आप अपनी पूजा पाठ समाप्त कर लेंगे सुबह की, तभी आपको ये कार्य करना है। और सीधा आपको जाना है अपने आसपास के एरिए में माता काली के मंदिर, जो भी आपके आसपास माता काली का मंदिर पड़ता है वहीं पर जाएं और माता काली को जाके माला को चढ़ाना है आपको अमावस वाले दिन। ये जो चीज़ है ये सबसे अच्छी और बेस्ट चीज़ है। यदि आप ये चीज़ करते रहेंगे हर अमावस पे, तो जो आपको माता काली की शक्ति प्राप्त होती है वो शक्ति और भी मजबूत बनती जाती है। समझ रहे हैं, मजबूत मतलब जैसे मान लो कल को कोई तांत्रिक भगत आपके पास सोचे कि भाई मैं इसकी शक्ति को उतार लूँ और अपना कार्य करा लूँ, तो वो फिर कुछ भी नहीं कर पाता। जिसकी शक्ति पक्की हो जाती है, मजबूत हो जाती है सेवा पानी से, हर चीज़ से, फिर उसका कोई बाल भी बांका नहीं कर पाता। तो इसीलिए आप हर अमावस को माता काली को नींबू की माला ज़रूर चढ़ाएं। खैर चौदह को तो आपको चढ़ानी ही है। अब अब की बार जब भी कभी अमावस पड़े तो माता को ये चीज़ ज़रूर चढ़ाएं। और हाँ, नींबू पे आपको लाल टीके ज़रूर लगा लेने हैं, अपने ऊपर से उतार के भी चढ़ा सकते हैं, बाकी अपना नाम लेकर माता को चढ़ा के देख लें। और आपको इस बात की गारंटी दे रही हूँ, माता काली आपके पास आएगी जब आप बुलाएंगे, और जो भी आप पूछेंगे माता काली सत्य वचन के साथ सब कुछ सच बताएगी। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करें। जय माता।